नवस्कार गाईज आज में बताऊंगे आपको नारियल के बूरे का लड़ू इसको मार्केट में बूरा बोलते हैं यह है नारियल का किसा हुआ बूरा नारियल का किसा हुआ बूरा चेरी, इलाइची, किसमेस, काजू बदाम, पिसा हुआ बूरा चीनी का और मिल्क पेन को हमने चड़ा दिया है गैस पे अब हम हमारे बूरे को सेखेंगे कड़ायों हमारी गरम हो चुकी है इसमें हम डालेंगे बूरा बूरे को डायरेक्ट डालना है गाइस क्योंकि हमें इसमें घी का उपयोग नहीं करना है क्योंकि बूरे में ऑटोमेटी की घी होता है अब हम इसको थोड़ा सा खुश्बू आने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक सेखेंगे तो यह हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है और इसमें से अब खुश्बू भी आने लग गई है अब हम इसमें किस्मिस में लाएंगे काजू बदाम की टुकड़ी दालेंगे और आप इसमें किस्मिस डाल दिये काजू बदाम की टुकड़ी दाल दिये और आप इसमें हम इसमें घी का बिल्कुल भी प्रयोग हमें नहीं करना है और हमने गी का बिल्कुल प्रयोग नहीं करा है इसमें हमने दूट डाला है और आप इसमें आज कृष्ण जन्वास्ट में हैं आप इसमें नवरात्रों और आज वाले व्रत्में आराम से इसका उप्योग कर सकते हो अब यह थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो हम इसमें अपना पूरा मिलाएंगे यह हमारा ठंडा हो चुकाँ है अब हम इसमें पिसी विचीनी जनी बूरा मिलाएंगे बूरा आप अपने साथ से मिलाना कि कुछ लोग मिठा ज़्यादा-खाते हैं कुछ लोग मिठा कम खाते हैं आ हख भाइस की आओ आप इसकी बर्फी भी जमा सकते हो यह देखिए इस तरीके से हम लड्डू बनाएंगे यह देखिए गाइज इस तरीके से हम कितना फास्ट हमारे लड्डू तयार हो गए कितनी जल्दी यह बने हैं हमने केवल हमारे बूरे को सेखा है गौर्डन ब्राउन होने तक उसके बाद में हमने इसमें चीनी मिलाईए और थोड़ा सा दूद एड़ करा है और ड्राइफ रूट्स डालें आप चाहो तो इसमें प्रियोग भी कर सकते हो बट मैंने अवोइड करा है और यह देखिए कितने अच्छी हमारी रेसिपी तयार हो गई है यह आज आप व्रत में उप्योग कर सकते हो अगर गाईज मेरे यह आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप सस्क्राइब कीजिएगा लाइक किजिएगा कमेंट्स भेजिएगा और शेयर भी कीजिएगा थैंक यू फो वचिंग माई वीडियो थैंक्स अलोट गाईज